तो आज बात करेंगे सूर्य और ब्रस्पति की यूति अगर आपके फोर्थ हाउस में हो तो इस यूति के कैसे प्रिणाम आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं सूर्य और ब्रस्पति का फोर्थ हाउस में आना आपको पूरे सभी प्रकार के सुक देगा इस परकार का ये conjunction आपको family से काफी support दिलवाएगा even आपके कारिये छेतर में भी इसका आपको पूरा support रहेगा सूरिय और ब्रस्पती fourth house में है तो जातक सूरु से ही बहुत होनहार होगा होसियार होगा, वो चीजों को सीखने में बहुत माहिर होगा और ये conjunction ये भी दिखाता है कि आपको माता और पिता की care बहुत अच्छी मिली है साथ में आपकी माता जी कोई बहुत बड़े परसासनिक पद पे हो सकती है और पिता भी ऐसे ही किसी post पे हो सकते है साथ ही साथ ऐसा हो सकते है कि आपकी family के reputation बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है राजसी हो सकती है, आपका सवभा भी सुरू से ही राजसी होगा इसके लवा जातक बहुत अच्छा विद्वान बन सकता है ऐसा जातक चिकित्स्या या राजनिक्ति के छित्र में बहुत अच्छा कारिये कर सकता है वो दूसरों के लिए बहुत अच्छा guide करने वाला बन सकता है एक बहुत अच्छा सलाकार बन सकता है या ऐसा जातक वितिये सलाकार भी बहुत अच्छा हो सकता है सूरी और ब्रस्पती जब 4th house में हैं तो ऐसे में आपको पैत्रिक संपती और माता से हमेशा लाब मिलता रहेगा आपको आपकी फैमिली की चंता हमेशा रहेगी जातक अपनी फैमिली के जो रिती रिवाज हैं जो परंपराएं हैं उनको हमेशा निभाता रहेगा वो कभी भी भूलेगा नहीं साथ ही वो अपने पूरे परिवार को साथ लेकर चलेगा और परिवार में उसकी भूमी का बहुत एहम होगी आगे चलकर ऐसा जाथ तक बहुत ही इंटेलिजेंट होगा विजबान होगा उच्छ सिक्स्या भी उसकी काफी अच्छी होगी और उसको लाइफ में बहुत अच्छे गुरू भी मिल जाएंगे ऐसे जाथ तक कि माता पिता उसके लिए सर्वेस रेस्ट गुरू हो सकते हैं फूर्थ हाउस में जब भी ये कंजक्शन हो तो जाथ तक अकसर सरकारी नोकरी की तरफ ज़्यादा देखता है और ऐसे जाथकों को प्रोफेशनल केरियर में बहुत ही अच्छी सपलता मिलती है बले ही तो ये सेल्फ एंप्लॉइड हो बले ही ये सरकारी पत पे जाएंगे अगर सूर्य मजबूत हुआ तो जाथ तक का रुज़ान सरकारी चेतर की तरफ ही ज़्यादा रहेगा और सरकार से ऐसे लोगों को हमेशा लाब मिलता रहेगा बले ही तो वो सरकार से डारेक्ट जुड़े हो या फिर इंडारेक्ली जुड़े हो ऐसे जाथकों के लिए हम ये भी बहुत बहुत प्रिये हो सकते हैं या आप किसी राजनितिक दल के बहुत ज़दा प्रिये वेक्ति हो सकते हैं, आप कोई राजनितिक दल के साथ जुड़कर परवक्ता का भी काम कर सकते हैं, या आप कोई मेनेजमेंट से जुड़ा हुआ ऐसा किसी राजनितिक पार्टी का कारिय कर सकते हैं, सुरिया और बरस् का बेहतर इस्तेमाल करेगा इसके लावा ऐसे जाद तक कभी-कभी डॉमेस्टिक मामलों में मतबेद भी देखने को मिल सकते हैं जातकों के साथ क्योंकि अपने परिवार के साथ कभी-कभी इनके थोड़े बहुत मनमुटाव या मतबेद रह सकते हैं इसके लावा यहां पर जितना ज्यादा स्ट्रॉंग सूर्य होगा उतना ही ज्यादा जातक के कैरियर औरेंटेड होने के चांसे ज्यादा रहते हैं ऐसे जातक को फिर हो इन जातकों में बहुत अच्छी होती है साथ ही ये हमेशा कुछ ना कुछ सीखते रहेंगे जिससे इनकी काबलियत पर बहुत अच्छा असर पड़ेगा और इनकी काबलियत बढ़ती रहेगी इस परकार के जाद तक हमेशा लाइफ को इंजोई करना पसंद करते हैं बले ही व ये भरसक कोसिस करेंगे इसके लवा इनको छोटी आयो से ही सरकार से समर्थन और लाब मिलना सुरू हो जाएगा अब यहां पर आपका ब्रस्पती और सूरिय कैसे इस्तिति में ये देखना बहुत ही एहम है और फोर्ट लोड आपका कौन है अगर इन में से आपका कोई भी फोर्ट लोड है तो पिर और भी अच्छी बात है अगर यहां सूरिय ही खुद फोर्ट लोड हुआ तो जातक के लिए और भी ज़्यादा अच्छे इस्तिति कैरियर में डेवलफ हो सकती है साथ ही बरस्पती वकरी नहीं होना चाहे अब जितना ज़्यादा क्लोज बरस्प होसियार होते हैं इनको किसी की गाइडेंस की ज़्यादा जरुत नहीं पड़ती है फैमली में रहते हुए बहुत कुछ सीख जाते हैं साथ ही इनके उपर कुछ रेस्टिक्शन या कुछ सिपाबंदियां अवस्से रह सकते हैं जब यह बहुत ज़्यादा छोटे हो लेकिन दिरे दिरे यह जल्दी मैचर हो जाएंगे और फिर ऐसे जातकों को गाइड करने की ज़्यादा जरुत नहीं पड़ती यह हमेशा अपने अनभों से और अपने पारिवारिक माहौल से सीखने की कौसिस करेंगे दूसरा ऐसे जातकों के उपर अपने पारिवारिक माहौल का प्रिये हो सकते हैं जैसे कि दादा या दादी के या और भी आपका कोई भी पूरवज है पारिवारिक समंदों में रिस्तों में तो उनके आप बहुत ज़्यदा प्रिये हो सकते हैं साथ ही आप हमेशा अपनी फैमिली के रेपूटेशन, अपनी फैमिली के स्टेंडर्ड का हमेशा ध्यान रखेंगे और इसको आगे बढ़ाने की कोशिस करेंगे ऐसे जातकों का जो विभार है, अलंकि कुछ मामलों में ऐसे जातक थोड़े इगोईस्टिक हो सकते हैं, अभी मानी हो सकते हैं, बहुत ज़्यादा उग्र हो सकते हैं, लेकिन ये दूसरों का हमेशा भला करने के बारे में ही सोचेंगे, दूसरों को हमेशा सपोर्ट करने के बारे में ही सोचेंगे, ऐसे जातक अगर राजनिती में आ जाएं, राजनिती कि छेतर में अगर ये लोग कदम रख दें तो बहुत अच्छा कर सकते हैं, साथ ही इनको ग्यान को बहुत बैतर तरीके से इस्तेमाल करने का उसर मिल जाता है, जब सूरिय साथ हो, तो सूरिय अपनी छमताओं पर काम करें, अपनी छमताओं को बढ़ाने की कोशिस करें और अपनी वैल्यू को जदा से जदा इंकरीज करें, इसके लावा जितना जदा जद तक पढ़ेगा, जितना जदा उसको ग्यान होगा, उतना ही वो प्रोपर तरीके से आगे बढ़ पाएगा, ऐसे जातकों के अपने माता पिता के साथ बहुत ही स्ट्रॉंग रिलेशन्स रहते, तो ऐसे जातक बुढ़ापी तक भी अपने परिवार के सदस से जो बुजर्ग हो चुके हैं, उनकी सेवा बहुत अच्छे से करते हैं, और ये परिवार से कभी भी अलग नहीं रहना चा सकती है, इनकी जो रेपोटेशन है, इनका जो मान समान है, परतिस्था है, वो और जीड़ा बढ़ सकती हैं, साथ ही कभी-कभी ऐसा भी होगा जब जातक को उसकी ऐपोटेशन की वजह से पहचान आ जाएगा, लेकिन ऐसे जातकों को यह चाहिए कि वो अपने बलपे अपन leadership के गुणों को परदर्सित करेंगे और ये लोगों को lead करेंगे बले ही ये कोई आध्यात्मिक वक्ता या कोई बहुत अच्छे professor हो सकते हैं बहुत अच्छे teacher हो सकते हैं लेकिन हमेशा इन में एक leadership का गुण अवस्य रहेगा साथ ही देखे ऐसे जात्कों के उपर family का प्रभाव बहुत गहरा पड़ता है तो हम अक्सर देखते हैं ऐसे जात्कों के उपर family का जो प्रभाव वो कभी भी आप नकार नहीं सकते हैं और ये अपनी family को अत्म साथ करके चलेंगे तो इस वज़े से इनकी family की भी पहचान इनसे होगी अब आपकी कुणली में ब्रस्पती और सूर्य कौन-कौन से भाव के स्वामे उन भाव के result प्राप्त करना आपके लिए काफी easy हो जाएगा साथ ही अगर ब्रस्पती वकरी हुआ तो आपके इस conjunction के उतने अच्छे result नहीं देखने को मिलेंगे या आपको बहुत ही कम result अच्छे देखने को मिल सकते हैं या फिर कभी-कभी ऐसा होगा जब आपको आपकी छमताओं का आभास नहीं होगा आपको गलत line चूज कर लेंगे कभी-कभी या बहुत ज़्यदा confidence में नहीं रहके आप ऐसे काम करने लगेंगे तो ये सारी दिक्कते आ सकती हैं अब आपका fourth load देखिए fourth load कोन है और वो आपके चार्ट में कहां बैठा हुए साथ ही आपके कुंडली में ब्रस्पती और सूरिये जिन भाओं के स्वामे उन भाओं के जो रिस्ते हैं वो आपको हमेशा सपोर्ट करेंगे तो उन रिस्तों पे फोकस कीजिए साथ ही उन भाओं पे फोकस कीजिए ऐसे जाथ तक के पास property धन वगएरे सब कुछ बहुत ज़्यादा हो सकता है और इनको लेटरेज तक लाइफ को इंजोय करने का मुखा मिल जाता है इस वज़े से तो हम बोल सकते हैं ऐसे जाथ तक हमेशा दूसरों का बलाही करेंगे अपने ज्यान का इस्तिमाल करके दूसरों को अच्छे सलाही देंगे बले ही कभी-कभी वो उग्र हो सकते हैं तो ये कुछ रिजल्ट्स हैं जो आपको सूरिय और ब्रस्पति के चतूर्थाऊस में यूति करने से